महाराष्ट्र कैबिनेट ने रविवार को राज्य में बढ़ते corona के मद्देनजर कोविड के लिए सख्त दिशा निर्देशों को लागू करने का निर्णय लिया है। यह सभी निर्देश सोमवार 5 अप्रैल शाम 8 बजे से लागू हो जाएंगे।
Corona वायरस की महामारी की रफ्तार फिर से तेज हो गई है। देश में सामने आ रहे कुल नए मामलों में आधे से अधिक मामले अकेले महाराष्ट्र से ही है। 4 अप्रैल को महाराष्ट्र में सत्तावन हजार चौरात्तर नए मामले सामने आए और 222 लोगों की मौत हो गई। वहीं मुंबई में भी corona का कहर जारी है। रविवार को मुंबई में corona के ग्यारह हजार एक सौ तिरसठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि 25 लोगों की मौत हुई है। वहीं corona की रोकथाम के लिए महाराष्ट्र में मिनी लॉकडाउन जैसे हालात बन गए हैं। महाराष्ट्र कैबिनेट ने रविवार को राज्य में बढ़ते corona के मद्देनजर कोविड के लिए सख्त दिशा निर्देशों को लागू करने का निर्णय लिया है। यह सभी निर्देश सोमवार 5 अप्रैल शाम 8 बजे से लागू हो जाएंगे। इसे corona से लड़ने के लिए ब्रेक द चेन अभियान लागू किया जाएगा। ब्रेक द चेन के तहत महाराष्ट्र में रात 8 बजे से सुबह 7 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। वहीं दिन भर धारा 144 लागू रहेगी। इस दौरान एक जगह पर 5 लोगों से अधिक लोग इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। गार्डन, पार्क, बीच और सार्वजनिक स्थानों को रात 8 बजे से सुबह 7 बजे तक बंद रखा जाएगा। मेडिकल, किराना स्टोर, सब्जियों की दुकान के अलावा सभी दुकानें 30 अप्रैल तक बंद रहेगी। एसेंशियल सर्विस देने वाले लोगों का वैक्सीनेशन प्राथमिकता रहेगी। बसों और ट्रेन में खड़े होकर यात्रा करना प्रतिबंधित रहेगा। सीमित लोग ही एक समय पर यात्रा कर सकेंगे। आपदा प्रबंधक, बिजली और पानी सप्लाई जैसी व्यवस्थाएं सुचारू रूप से चालू रहेगी। Salon, theatre, video parlour, club, swimming pool, support complex और वाटर पार्क पूरी तरह से बंद रहेंगे। सभी धार्मिक स्थानों पर भक्तों के पूजा पाठ करने पर रोक रहेगी। वहीं रोजाना की पूजा पाठ के लिए पुजारी मौजूद रहेंगे। होम डिलीवरी करने वाले लोग वैक्सीन लेने के बाद ही डिलीवरी करने जाएंगे। ऐसे में अगर कोई भी डिलीवरी करने वाले ने वैक्सीन नहीं ली है तो कंपनी के ऊपर एक हजार रुपए का जुर्माना देय होगा। अखबार और न्यूज संबंधी व्यवस्था चालू रहेगी। 10वीं और 12वीं को छोड़कर सभी स्कूल बंद रहेंगे। इसके अलावा सभी प्राइवेट कोचिंग भी बंद रहेगी। इंडस्ट्री corona संबंधी गाइडलाइन का पालन करते हुए अपना काम जारी रख सकते हैं। बिना भीड़ के फिल्म की शूटिंग के लिए अनुमति रहेगी। इसमें टीम के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य रहेगा। किसी भी हाउसिंग सोसाइटी में 5 से ज्यादा मरीज मिलने पर उस जगह को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया जाएगा। वहीं सोसाइटी में किसी भी बाहरी का प्रवेश वर्जित रहेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।